महंगाई की मार, petrol diesel 100 के पार, ये खबर अब पुरानी हो चुकी है। ताजा खबर के अनुसार केंद्र ने महंगे petrol diesel से जनता को राहत देते हुए शनिवार को बड़ा ऐलान किया। केंद्र सरकार ने एक्साइज ड्यूटी में कटौती का ऐलान करते हुए petrol पर 9 रुपए 50 पैसे और diesel पर 7 रुपए तक की कटौती का ऐलान किया। सिर्फ petrol diesel ही नहीं, केंद्र ने उज्ज्वला योजना के लाभार्थियों पर भी मेहरबानी दिखाई, मेहरबान हुई केंद्र सरकार और प्रति सिलेंडर 200 रुपए सब्सिडी देने का ऐलान किया। गर्मी और महंगाई के चढ़ते पारे के बीच बेहाल जनता को केंद्र ने राहत रूपी वर्षा से थोड़ा आराम दिया। केंद्र सरकार ने petrol diesel पर एक्साइज ड्यूटी घटाने का ऐलान करते हुए petrol पर 9.5 तो diesel पर 7 रुपए तक की कटौती कर दी। वहीं प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के लाभार्थियों को साल में 12 सिलेंडरों पर प्रति सिलेंडर 200 रुपए सब्सिडी देने की भी घोषणा की। हालांकि जनता को दी जाने वाली इस राहतीय घोषणा के बीच सियासी तुकबंदी भी दिखाई दी। केंद्र सरकार ने एक्साइज ड्यूटी घटाने का ऐलान करने के साथ ही कहा कि अब गेंद राज्य सरकारों के पाले में है कि वो जनता को कितनी राहत देती है। केंद्र सरकार के ऐलान के तुरंत बाद ही केरल और राजस्थान सरकार ने वैट में कटौती करने का ऐलान कर दिया। राजस्थान सरकार ने petrol पर 2 रुपए 48 पैसे और diesel पर 1 रुपए 16 पैसे प्रति लीटर कम करने का ऐलान किया। तो वहीं केरल सरकार ने भी petrol की कीमतों में 2 रुपए 41 पैसे और diesel पर 1 रुपए 36 पैसे की कटौती की घोषणा की। केंद्र की राहत महंगाई की आफत से कितनी जनता को राहत देगी, आज यही है Sawal Aapka. इस पर करेंगे चर्चा, लेकिन पहले डाल लेते हैं सवालों पर नजर। तो petrol diesel पर केंद्र की राहत कम होगी महंगाई की आफत। केंद्र ने घटाई एक्साइज ड्यूटी, क्या राज्य सरकारें भी देंगी वैट पर राहत? एक्साइज ड्यूटी कटौती या केंद्र फिर करेगा एक्साइज ड्यूटी में बढ़ोतरी? सवाल ये बड़ा हो जाता है, क्योंकि अगर देखा जाए मोदी सरकार के अब तक के कार्यकाल को, 8 साल के कार्यकाल को, तो 13 बार एक्साइज ड्यूटी सरकार ने बढ़ाई है, जबकि 5 बार घटाई है। तो नंबर आपकी टीवी स्क्रीन पर लगातार फ्लैश होते रहेंगे, इन नंबर पर कॉल करके आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं और केंद्र सरकार की तरफ से दी गई इस बड़ी राहत को आप कैसे देखते हैं, महंगाई से कितनी राहत ये सरकार की राहत जो है वो दिला पाएगी, इस पर अपनी बात रख सकते हैं। और इस पर बातचीत करने के लिए, चर्चा के लिए हमारे साथ इस वक्त जो मेहमान जुड़ गई हैं वो हैं कांग्रेस की प्रवक्ता और retired wing commander Anuma Acharya. BJP के प्रवक्ता कुछ ही देर में हमारे साथ जुड़ जाएंगे।
बहुत स्वागत है अनुमा जी, हमारे साथ आपका जुड़ने के लिए Khabar Fast पर स्वागत है आपका। और आप देश की सेवा भी कर चुकी हैं, आप वायुसेना में रह चुकी हैं, देश की सेवा रक्षा के लिए आपने कई बार यहाँ पर दुश्मनों का सामना भी किया होगा। लेकिन आज देश की जनता को जो सबसे बड़ी समस्या है वो है महंगाई, उसका सामना है। लेकिन यहाँ पर सरकार ने एक बड़ी राहत दे दी है, एक्साइज ड्यूटी कम कर दी है। आप कैसे देख रही हैं कि कितनी राहत जो है लोगों को अब महंगाई से मिल जाएगी इस कदम के बाद?
कायनात, मुझे तो ऐसा लगता है कि ये राहत जो दी गई है इसके तुरंत बाद 15-20 दिन के अंदर हम देखेंगे कि या तो पंचायती राज वाले जो पंचायत चुनाव घोषित होंगे और या फिर जो लोकल बॉडीज है उसके इलेक्शन घोषित हो सकते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ इस तरह की जो petrol के दामों की कमी है वो केवल चुनावों से जुड़ी है।
हम्म हम्म
उसका ना तो रूस और यूक्रेन से संबंधित है उसकी लड़ाई से, ना उसका संबंध किसी तरह के कोविड महामारी से है, उसका सीधा और सीधा ताल्लुक होता है चुनावों से।
हम्म
अब आप ये देखिए कि जब ये दाम बढ़े हैं, ये केवल पिछले 60 दिनों के दाम बढ़े हैं, हम तो पिछले 3 सालों से घन घोर वृद्धि देखते आए हैं। तो ये जो पिछले 60 दिनों में दाम बढ़ाए उसी को कम कर दिए, एक छोटी सी शंटिंग कर दी और लोगों को, मतलब एक कहानी सुनिएगा कायनात, कहानी बोझ से ही संबंधित है कि एक व्यक्ति का गधा था, उसको पहले वो 70 केजी उस पे माल भरता था और उसके बाद धीरे धीरे करके उसने 100 केजी कर दिया और जब 120 कर दिया तो गधे ने बोल दिया मैं काम नहीं करूंगा, तो 5 किलो उसका बोझ कम कर दिया और उससे उसके बाद गधा भी खुश हो गया और वो मालिक के खूंटे में बंधा।
हम्म हम्म हम्म
तो जो मैं आपके सामने ये समानांतर बात कर रही हूँ, यही कर रही हूँ कि आप पहले तो आप बढ़ाते जाओ अनलिमिटेड।
हम्म हम्म हम्म
अब आप ये देखिए, ना केवल इस petrol diesel के दाम बढ़े थे, उसके साथ साथ हमने देखा कि राशन की चीजों के दाम बढ़ गए थे, खाने के तेल के दाम बढ़ गए थे, डिटर्जेंट के दाम बढ़ गए थे, जो भी चीजें हम दालें हैं, आटा है, हर चीज के दाम बढ़े हुए थे।
जी।
तो क्या वो सब कम हो जाएंगे?
हम्म
दूसरी चीज, क्या सीमेंट के दाम कम हो जाएंगे? क्या स्टील के, आयरन के दाम कम हो जाएंगे? तो एक बार इन जिंसों के जब दाम बढ़ते हैं, ये तो माना कि इस petrol diesel की बढ़ोतरी के साथ इन सबका संबंध होता है बढ़ने का, क्या घटने का संबंध होगा?
हम्म हम्म
ये भी एक बात है। और फिर हमने देखा कि राजस्थान की सरकार ने तुरंत एक कदम उठाया, वैट कम किया। बेसिकली केंद्र सरकार राज्य सरकारों को इसी चंगुल में डालना चाहती है कि राज्य सरकारों की छवि खराब हो, और साथ में हम ये देखेंगे कि जो केंद्र सरकार जो है राज्य सरकारों को जीएसटी का शेयर भी पूरा नहीं दे रही है।
चलिए, लेकिन अनुमा जी, अनुमा आचार्य जी जी अनुमा जी, अभी आपने थोड़ी देर पहले कहा था कि अगर सरकार ने ये कदम उठाया है तो यकीनन चुनाव जो है वो नज़दीक दिखाई दे रहे हैं, या तो स्थानीय निकाय चुनाव होंगे या कोई पंचायती चुनाव होंगे। आपने राजस्थान सरकार की बात की, तो यहाँ ये भी तो कह सकते हैं अगर राजस्थान सरकार ने वैट पर राहत देने का काम किया तो राजस्थान में भी तो चुनाव होना है। क्या ये चुनावी स्टंट नहीं है? क्या सिर्फ केंद्र सरकार ही ये चुनावी पॉलिटिक्स करती है अगर दरें कम कर देती है, या राज्य सरकारें कहीं इस दौड़ में आप देख रही हैं कि बराबर से जो है सुरताल मिलाते दिखाई देती हैं? खैर, आलोक वत्स हमारे साथ जुड़ चुके हैं, बीजेपी के प्रवक्ता, बीजेपी नेता। बहुत स्वागत है आपका आलोक जी। और महंगाई को लेकर यहाँ पर अब बात हो रही है कि अगर एक्साइज ड्यूटी सरकार ने कम की है, अनुमा आचार्य कांग्रेस की प्रवक्ता हमारे साथ जुड़ी हुई हैं, उन्होंने कहा कि एक तरफ कम करते हैं लेकिन दूसरी तरफ बढ़ाने का काम भी होता है, और अगर कम होता है तो ये चुनावी लिहाज से कम होता है, जो दरें कम होती हैं, तो जरूर यहाँ पर इसके पीछे कोई ना कोई स्वार्थ है केंद्र सरकार का।
कायनात जी, अभी कौन से चुनाव है, किसके तहत हमने ये घटोतरी की है, ये बता दें कि कौन सा चुनाव इनकी नजर में है। इनके पास जवाब नहीं होगा। देखिए, जिन भी वस्तुओं का दाम बढ़ा है,
नहीं, अनुमा जी के पास जवाब है आपकी बात का, वो मैं आपको टाइम भी दूंगी, लेकिन आलोक जी माफी चाहूंगी आपको बीच में रोकने के लिए। एक दर्शक हमारे साथ इस बीच जुड़े हैं, उनको पहले ले लेते हैं, फिर आपकी बात हम लेते हैं। जी, एसके सचदेवा हमारे साथ जुड़े हैं दिल्ली से, स्वागत है आपका सचदेवा जी, रखें अपनी बात।
कायनात जी नमस्कार।
जी नमस्ते।
मैं बीजेपी के नेता से पूछना चाहता हूं और स्पष्ट करना चाहता हूं, ये जो कह रहे कौन से चुनाव हैं, आप 2 दिन ठहर जाइए, आपको चुनाव की सूचना मिल जाएगी।
हम्म हम्म
मैं यहाँ दिल्ली से आपको बता रहा हूँ।
हम्म
दूसरी बात, इन्होंने उज्ज्वला वालों के लिए 200 रुपये सब्सिडी दी है। उज्ज्वला की सबसे ज्यादा इन्होंने बांट की है, फ्री में सिलेंडर दिए, सब कुछ दिए। उज्ज्वला बीपीएल के अलावा जो मीडियम तबका है, मीडियम को क्या दिया इन्होंने, इसका मुझे ये जवाब दे दें, अगर इनके अंदर हिम्मत है कि सिर्फ उज्ज्वला वाली जनता है क्या?
जी। ठीक है। हम्म
देश में 40% मीडियम तबका है, 40 से भी ज्यादा मीडियम को इन्होंने क्या दिया, सिर्फ मार के अलावा। और ये प्रॉपर फुल्ली 100% मैं आलोक वत्स को कह सकता हूँ कि ये इलेक्शन स्टंट है, निकाय के चुनाव आने वाले हैं। आज मेरी बात ये नोट कर ले,
हम्म
भागे नहीं। दूसरी बात, मैं इनसे ये पूछना चाहता हूँ, हर अफसर को एक एक गाड़ी देते हैं, क्यों?
हम्म हम्म
क्या पूलिंग में नहीं हो सकता? जनता के लिए तो ये कहते हैं पूलिंग करे, जनता पब्लिक ट्रांसपोर्ट अवेल करें।
हम्म।
इसके ऊपर क्यों नहीं बीजेपी ध्यान देती? हर अफसर को एक गाड़ी उनको ऐशो आराम करवाई जा रही है। मैं दिल्ली में बैठा देख रहा हूँ, दो अफसर साथ साथ रहते हैं, ऊपर नीचे रहते हैं, चार अफसर, चारों की अलग गाड़ी जा रही है, क्या तमाशा है।
जी जी।
और जब रोड पे खड्डे हैं तो इनके अफसरों को क्या दिखाई नहीं देते?
हम्म
और बीजेपी वाले यही नेता ही, मैं यहाँ ये बीजेपी या वो नहीं कहूंगा, बात यह है कि सभी नेता, सभी पार्टियां ऐसी करती हैं।
हम्म
पहले भी यही होता था कि बंदर बांट होती थी, आम जनता पिस रही है।
हम्म। ठीक है, तो ये कहने का मतलब है राजनीति का चरित्र ही कुछ इस तरह का हो गया है, भले ही यहाँ पर सरकार बदलती रहे लेकिन पार्टियों और नेताओं की जो आदत है वो नहीं बदल रही है।
इन्होंने उज्ज्वला की बंदर बांट की।
हम्म।
अगर दूसरी गवर्नमेंट है, कांग्रेस या आप वाले कोई भी कुछ भी एक फ्री में कर दें तो ये शोर मचाते हैं सबसे ज्यादा।
चलिए ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया सचदेवा जी हमारे साथ जुड़ने के लिए। एक और दर्शक अंबाला से लज्जा राम जुड़े हैं, स्वागत है आपका लज्जा राम जी, रखें अपनी बात।
जी नमस्कार।
जी नमस्ते।
चलो बीजेपी सरकार का धन्यवाद बोलता हूँ कि कुछ ना कुछ तो किया इन्होंने, ऐसी बात नहीं है, लेकिन जितना इन्होंने किया उससे 3 गुना ज्यादा बढ़ाया मार्च अप्रैल मई में।
हम्म हम्म
20-22 रुपए के हिसाब से बढ़ाया और 9 रुपए 9.5 रुपए की राहत दी है। चलो ठीक है, अप्रिशिएटेबल है।
हम्म
दूसरी बात ये है कि ये जो गैस की जो सब्सिडी 200 रुपए दे रहे हैं, उज्ज्वला धारकों को दे रहे हैं, बाकियों को नहीं दे रहे किसी को भी।
हम्म।
क्या वो इनके वोटर नहीं है? इतनी वाइड डिस्पेरिटी क्यों? अगर 200 रुपए उनको दिया तो 100-150 रुपए दूसरे को भी देना था। जो मध्यम दर्जे के 15-20 हजार रुपए कमा रहे थे, क्या उनका हक नहीं है?
ठीक
उनको मिलना चाहिए ना। तो एक भेदभाव है, ये बात बनती नहीं है कि सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास, इससे फर्क है।
जी। हम्म
दूसरी बात, ये कांग्रेस की मैडम जो कह रही है राजस्थान गवर्नमेंट का बहुत धन्यवाद, कोई धन्यवाद नहीं उसका। राजस्थान जो चुनाव है सबसे ज्यादा तेल महाराष्ट्र में राजस्थान में महंगा है।
हम्म।
इससे 1 रुपये 36 पैसे एक्साइज वैट कम की है, 1 रुपये 36 पैसे क्या होता है उसके मुंह में जीरा। धन्यवाद, जय हिंद।
चलिए बहुत शुक्रिया लज्जा राम जी हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। जी आलोक जी।
मैं ये कह रहा था कायना जी कि जितने भी वस्तुओं के दाम बढ़े हैं वो वैश्विक कारणों से बढ़े हैं।
हम्म
सब ज्यादातर वही चीजें हैं जो देश में इंपोर्ट होती हैं, चाहे वो तेल हो, चाहे वो आपको एलपीजी गैस हो।
हम्म हम्म।
ब्यूटेन और प्रोपेन का दाम कहाँ चला गया, प्रति बैरल कहाँ चला गया? और जो यूक्रेन और रशिया की लड़ाई है, क्या उसका असर नहीं पड़ा है? आज कौन सा देश है जिसके यहाँ इन्फ्लेशन नहीं है? और ये कांग्रेस वाले क्या बात करेंगे? ये तो भारत मुक्त कांग्रेस के लोग हैं, ये भाजपा युक्त भारत है, कांग्रेस मुक्त भारत है। और ये जिस दो स्टेट में है, अगले चुनाव में इन दोनों स्टेट से इनका सुपड़ा साफ हो जाएगा, फिर ये कहीं के नहीं रहेंगे।
भाजपा कांग्रेस हो गई है।
ना इनके पास नीति है, ना नेता है, ना ये चिंतन विंतन शिविर से फ्री होने वाला इनके। 18-18, 20-20 हजार के कमरों में चिंतन शिविर होता है। अरे सड़कों पर जूझते कहीं नजर आते हैं ये लोग? ये बैठ के एयर कंडीशन कमरे में भारत का भविष्य तय करेंगे। गई थी प्रियंका गांधी उत्तर प्रदेश में, चीखती चिल्लाती, लड़ती हूँ लड़की हूँ लड़ सकती हूँ, रिजल्ट जीरो
चलिए उस पर नहीं जाते हैं, लेकिन अभी आपने कहा यहाँ पर कि वैश्विक कारण इसके पीछे रहे हैं, ये जो तेल की कीमतें बढ़ती रही हैं।
जीरो है, अभी भी है।
मेरे पास है इसका जवाब, लेकिन मैं चाहूंगी पहले अनुमा आचार्य जी इसका जवाब दें, वो क्या सहमत हैं इस बात से?
देखिए कायनात, पिछले इतने दिनों में आज भी जो अपना कच्चा तेल है, क्रूड ऑयल, वो 108 बैरल प्रति $108 प्रति बैरल है, तो वहां तो कोई कमी हुई नहीं है ना।
बबलू।
तो रशिया और यूक्रेन का युद्ध कोई तेज हुआ है।
जी।
ये जो एक अपने श्रोता भी कह गए कि अब ये निकायों के चुनाव की घोषणा होने वाली है, ये उसके अंदेशे हैं। पिछले 3-4 सालों में 84% घरों की आमदनी कम हुई है। बीजेपी सरकार जो करती है वो केवल चुनाव के मद्देनजर करती है। कांग्रेस ने हमेशा लोगों के आत्मसम्मान को बनाते हुए लगभग 1.4 लाख करोड़ की सब्सिडी दी, उसमें से केवल एलपीजी पर 350 रुपए की सब्सिडी दी, अक्रॉस the board सबको दी, केवल लाभार्थियों को नहीं दी।
हम्म
बीजेपी ने क्या किया, 100-150 रुपए का 5 किलो गेहूं देने के चक्कर में उन्होंने एक ऐसा वोट बैंक क्रिएट किया जो हमेशा उनका शुक्रगुजार रहे, हमेशा उनके सामने एहसान तले दबा रहे। कांग्रेस ने जहां देश का आत्मसम्मान बढ़ाया लोगों का, वहां बीजेपी उन्हें विनीत करना चाहती है, दयनीय बनाना चाहती है। और इसका क्या हम परिणाम देख रहे हैं कि एक तबका तो बहुत पैसे कमा रहा है, जिसमें प्रधानमंत्री जी के, बीजेपी सरकार के मित्र हैं जो इतना ज्यादा कॉर्पोरेट का चंदा देते हैं, और दूसरी तरफ एक ऐसा भारत क्रिएट हो रहा है, मध्यम वर्ग खत्म हो रहा है, निम्न वर्ग की तरफ लोग जा रहे हैं और बिलो पावर्टी लाइन लोगों की संख्या बहुत बड़ी है, करोड़ों में बढ़ी है। और उसके अलावा भी आप ये देखिए कि बिलो पावर्टी लाइन के भी डेफिनेशन बदल दी है उत्तर प्रदेश सरकार ने कि आपके पास साइकिल नहीं होनी चाहिए, आपके पास गाय नहीं होनी चाहिए, भैंस नहीं होनी चाहिए, पक्का मकान नहीं होना चाहिए, यानी कि आप गरीब रहो हमेशा।
हम्म
तो गरीबी भुनाकर और ऐसे उज्ज्वला के लाभार्थियों को 200 रुपए की सब्सिडी देके ये सरकार लोगों का जमीर खरीदना चाहती है। यही आपसे कहना है। ये लोगों को समझते हैं कि उनके समझ में नहीं आता, हर चीज सत्ता से केंद्रित नहीं होती।
हम्म
और आपको एक कहानी याद होगी कि दो माएं लड़ रही थी एक बच्चे के लिए, तो एक जज ने कहा ठीक है इस बच्चे को आधा आधा चीर दो, जो असल माँ थी उसने मना कर दिया।
हम्म हम्म
तो कांग्रेस वो असल माँ है, वो लोगों के नुकसान की कीमत पर कुछ नहीं करती, जबकि बीजेपी हर चीज केवल सत्ता के लिए करती है, केवल सत्ता और वर्चस्ववाद, यही इनका सपना है, इसके अलावा कहीं कुछ नहीं देखा हमने।
हम्म हम्म चलिए आलोक जी, उज्ज्वला को लेकर सवाल यहाँ पर हमारे साथ जो दर्शक जुड़े उन्होंने भी पूछा कि क्या सिर्फ जो बीपीएल श्रेणी के लोग हैं या उज्ज्वला लाभार्थी हैं उन्हीं को सरकार जो है देखती है कि उनको राहत दी जाए, जो मिडिल क्लास है वो कहाँ जाए, क्या उसे अपना सरकार वोटर नहीं मानती है? और फिर सरकार की उस बात का क्या हुआ, सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास।
देखिए कायनात जी,
चलिए आऊंगी मैं आऊंगी वत्स जी। एक दर्शक हमारे साथ जुड़े हैं उनको ले लेते हैं, फिर आपसे मैं आपकी बात लेती हूँ। करीम खान जुड़े हैं मध्य प्रदेश से, स्वागत है करीम जी, रखें अपनी बात।
जी कायनात जी, आप सुन रहे हैं?
जी हम सुन पा रहे हैं, अपनी टीवी सेट की आवाज आप कम कर दें करीम जी।
अच्छा, बिल्कुल कम है आवाज।
जी
मैं ये पूछना चाहता हूँ, कांग्रेस इस महंगाई के दौर में कहाँ पर है?
जी
जी जी, कांग्रेस इस महंगाई के दौर में कहाँ पर है?
ठीक है। हम्म
बीजेपी ने जब अपना रोल अदा किया था तो सिलेंडर लेके घूमते थे, लेकिन आपको तो एसी की हवा अच्छी लग रही है, आप तो विपक्ष का भी रोल अदा नहीं कर रहे।
हम्म
और रही बात बीजेपी से, तो मैं कहना चाहता हूँ बीजेपी के जो प्रवक्ता बैठे हुए हैं, भैया ऐसा कौन सा कानून का खजाना मिल गया जो 9 रुपए आपने कम कर दिए?
हम्म
और क्या जो गरीबी रेखा के नीचे 80 करोड़ को आप अनाज दे रहे थे, या गरीबी के ऊपर हो गए इसलिए आपने कम किया?
ठीक।
मैं कहता हूँ पहले गरीबी रेखा के नीचे जो लोग जी रहे हैं उनका आकलन करिए, और मध्यम श्रेणी के लोग जितने लोग जी रहे हैं जिनकी लूट हो रही है उनका आकलन करिए। आपको सरकार में बने रहना है तो महंगाई पे कंट्रोल करना पड़ेगा, नहीं आज नहीं कल कांग्रेस जैसा हाल आपका भी होगा।
चलिए बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए करीम जी। आऊंगी अनुमा जी, एक दर्शक हमारे साथ हैं सुमित अंबाला से जुड़े।
करीम भाई की बात का जवाब देना चाहती हूँ बस एक
जी चलिए आप अपनी बात रखिए।
करीम भाई, ऐसा है, आप और मैं दोनों मध्य प्रदेश के हैं। परसों नरसों तक मैं रोज विदिशा में अपने चेहरे पर, पूरे शरीर पे नमकीन पसीना बहाते हुए वहां आंदोलन कर रही थी विदिशा में। उसके पहले भोपाल में वाटर कैनन खाई है मैंने। तो आप ये ना कहें कि हम एसी की सुविधा में बैठे हैं, बिल्कुल नहीं, सड़क पे उतरे हैं। अगर आप गलती से भी मेरा फेसबुक पेज देखेंगे तो आपको सब दिखेगा करीम भाई। हम सब लड़ रहे हैं, मध्य प्रदेश में लड़ रहे हैं, हम इंडिया में लड़ रहे हैं, लेकिन बहुत से ऐसे चैनल्स हैं जो हमें दिखाते नहीं है।
चलिए ठीक है,
ये आपको बताना चाहती थी खासतौर।
चलिए ठीक। एक और दर्शक हमारे साथ जुड़े हैं, सुमित अंबाला से जुड़े हैं और राजेंद्र कोटा से जुड़ गए हैं। सुमित स्वागत है, रखें अपनी बात।
हेलो, नमस्ते मैम।
जी नमस्ते।
मैम, मैं अपनी बात कहना चाहता हूँ कि जो ये बीजेपी और कांग्रेस है, ये दोनों एक हैं।
कोई अलग नहीं है। ये तो बस जिसका एक तुक्का लग जाता है वो सत्ता हथिया लेता है, बाकी चलो छुट्टी। अब ये कहते कि हमारी बात कोई उठाता नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। अगर आपकी कोई बात उठाता नहीं तो आप न्यूज चैनलों पे जाना बंद कर दो। आप न्यूज चैनलों पे नहीं जाओगे विपक्षी पार्टियों के लोग, तो ऑटोमेटिक उसका असर पड़ेगा जनता के ऊपर भी। देखो कि ये विपक्ष ने बाइकाट कर दिया। अगर आज कोई ये नेता ऐलान कर देना कि अगर हम सत्ता में आए और हम मीडिया पे कार्रवाई करेंगे, उनकी जांच करेंगे कि उन्होंने क्या घपला किया, तो लोग उनको वोट देंगे, उनको उस पार्टी को लोग वोट देंगे खुल के कि हाँ, क्योंकि आज हर आदमी को पता है कि आज मीडिया का क्या हाल हो चुका है। या तो ये इनको काला धन मिल रहा है या फिर इन पर कोई दबाव है कि आपको नौकरी से निकाल देंगे एंकरों को और आगे किसी भी चैनल में आपको नौकरी नहीं मिलेगी, इसलिए ये सरकार की दलाली कर रहे हैं। अगर आज कोई नेता ये घोषणा कर दे कि मैं न्यूज चैनलों की जांच कराऊंगा, अखबारों की जांच कराऊंगा, लोग उसको खुशी खुशी वोट दे देंगे।
तो यानी कि Sumit, आप ये मानते हैं कि सरकार जनता की भलाई के लिए जनहित में कोई काम नहीं कर रही है, मौजूदा सरकार?
Thank you ma'am. नहीं नहीं नहीं, कोई काम नहीं कर रही मैम।
चलिए, बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। राजेंद्र कोटा से जुड़े हैं, स्वागत है आपका राजेंद्र, रखें अपनी बात। राजेंद्र सुन पा रहे हैं?
हाँ,
जी कहें।
मैं कहना चाहता हूँ कि उज्ज्वला योजना रिकॉर्ड है सरकार के पास कि कितने लोगों को उज्ज्वला योजना में गैस दिया है। तो हाँ, मैं कहना चाहता हूँ कि उज्ज्वला योजना के बाद कितने लोगों को उज्ज्वला योजना का लाभ
अच्छा, कितने लोगों को उज्ज्वला योजना के तहत जो सरकार सब्सिडी दे रही है उसका लाभ मिलेगा, ये पूछना चाहते हैं।
बढ़ाते नहीं है।
चलिए, शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए राजेंद्र, आपकी बात पूरी तरीके से स्पष्ट नहीं हो पाई है। जी वत्स जी, लोग लगातार इस बात को लेकर जो है नाराजगी भी जाहिर कर रहे हैं कि सरकार ने जो है सिर्फ उन्हीं लोगों को देखा जो उज्ज्वला योजना के लाभार्थी हैं कि उनको 200 रुपए की सब्सिडी सरकार प्रति सिलेंडर देगी 12 सिलेंडर के लिए, लेकिन और दूसरे लोग यहाँ पर फिर कहाँ जाएं, सरकार से राहत की उम्मीद लगाकर बैठे हैं। साथ ही ये भी कि जो राहत सरकार ने दी है वो उतनी काफी नहीं है, ना काफी है, क्योंकि जो उससे पहले बढ़ोतरी की गई है वो बहुत ज्यादा थी।
देखिए, राहत कायनात जी, मैंने आपसे शुरू में ही कहा कि अनेक कारणों के कारण ये बढ़ोतरी हुई है और ये सिर्फ हिंदुस्तान की स्थिति नहीं है, पूरे वर्ल्ड की स्थिति है। और कांग्रेस की जो बात कर रहे हैं, कांग्रेस है कहाँ भारत से?
फिर वही
ये कह रही थी बहन जी कि मैंने नमकीन पसीने बहाए, ये वो किए। अरे पूरे देश में इस तरीके की ज्वलंत मुद्दाएं हैं, आपके लोग कहाँ कहाँ नजर आ रहा है?
सरकार में मत रहिए, कांग्रेस सब जगह है, कांग्रेस लोगों के दिलों के अंदर है।
कौन सी सड़कों पे नजर आ रहा है?
इस तरह के अहंकारी बात मत करिए आप।
कहाँ लाठी खा रहे हैं? तो इसलिए अब भारत लुप्त कांग्रेस के लोग हैं। अगला तो चुनाव के बाद आप लोग का सुपड़ा साफ हो जाएगा, फिर अपने घर में बैठ के चिंतन कीजिएगा।
चुनाव फिर सत्ता, हर समय आपको केवल वही दिखता है, केवल अहंकार। अहंकार तो रावण का भी नहीं चला आलोक जी, ये ध्यान रखिए।
वत्स जी, आप बार बार वैश्विक परिस्थितियों को कारण बता रहे हैं लगातार बढ़ती दरों का, लेकिन हम आपको बता दें कि नहीं,
अहंकार अहंकार नहीं है, जनता के साथ कनेक्टिविटी है, जनता के विश्वासों पर खरा उतरे हैं, जनता का सेवक है।
पिछले 8 साल की अगर बात करें, बड़ी तेजी के साथ में यहाँ पर जो पेट्रोलियम उत्पादों पर शुल्क लगता है उसमें बढ़ोतरी की गई है। 8 साल में 13 बार एक्साइज ड्यूटी केंद्र सरकार ने बढ़ाई है, जबकि सिर्फ 5 बार उसमें कटौती की है। 2014 की अगर बात करें तो 2014 में जो एक्साइज ड्यूटी थी petrol पर 9 रुपये 48 पैसे, diesel पर 3 रुपये 56 पैसे थी। और सबसे हाईएस्ट अगर मैं बात करूं तो 6 मई 2020 में 6 मई 2020 में 32 रुपये 90 पैसे एक्साइज ड्यूटी petrol की थी और 31 रुपये 80 पैसे diesel की ये एक्साइज ड्यूटी थी। तो क्या 2020 से वैश्विक परिस्थितियां इतनी तेजी के साथ बदल रही थी?
आप भूल रही हैं।
कोरोना काल था लेकिन उस टाइम पर डिमांड बेहद कम थी सर, कम थी डिमांड उस टाइम पर petrol diesel की, लेकिन बावजूद इसके बड़ी मांग यहां पर एक्साइज ड्यूटी बढ़ाई।
हाँ, आपने खुद कह दिया, आपने खुद कह दिया जो मैं कहना चाहता था। कहाँ से आएंगे पैसे ऑक्सीजन के लिए? कहाँ से आएंगे पैसे अस्पतालों के बेड के लिए? कहाँ से आएंगे दवाइयों के लिए पैसे?
तो फिर सरकार ने क्यों कहा कि हम मुफ्त में यहां पर टीका दे रहे हैं, मुफ्त में वैक्सीन दी जा रही है?
आपने खुद मेरा जवाब दे दिया।
सरकार पर इतना अतिरिक्त बोझ पड़ रहा है सरकार के राजस्व पर, क्यों कहा फिर? अगर यही पैसा जनता की जेब से वसूलना था, आप भूल गए क्या? लोगों का रोजगार छिन गया था, नौकरियां चली गई थी, लोग भी अपने घरों में बंद थे, लेकिन उसके बावजूद सरकार ने उनकी जेब से पैसा निकाला। फिर क्या आप ये मानते हैं अनुमा जी?
देखिए, इस समय उनके कोरोना काल में हमने सबको पेट भरने के लिए अनाज मुहैया कराया।
देखिए, क्रूड भी अपने ऑल टाइम लो पर था उन दिनों। आपने देखा है $60 प्रति बैरल तक गया है क्रूड ऑयल।
80-90 करोड़ आदमी को राशन मुफ्त में उपलब्ध कराना ये बहुत छोटा काम नहीं है, ये बहुत बड़ा काम था और अभी तक वो जारी है।
उस समय सरकार ने कमी नहीं की। इस सरकार ने, ये पहली ऐसी सरकार है जिसने 250 गुना से ज्यादा diesel के दाम बढ़ाए और petrol के दाम जो थे, petrol एक्साइज की बात कर रही हूँ, 500 गुना से ज्यादा petrol पर एक्साइज बढ़ाए।
और यही बात जो 200 रुपये उज्ज्वला योजना में नीचे किया गया है, तो बहन जी को नहीं मालूम है कि उज्ज्वला योजना का जो में क्राइटेरिया जो बनाया गया है
इसी सरकार ने आज पिछले 7 साल में 28 लाख
हम्म
उसमें ये गाय भैंस की चर्चा कर रही थी, वो सब झूठ है।
करोड़ के लगभग कमाई की है इसी सबसे, और उसमें रोना रोती है कि ये कोविड के कारण हो गया। सबसे खर्चीली सरकार है, ये सबको मालूम है कि इसी सरकार ने 26 से 28 लाख करोड़ की कमाई की है इसी एक्साइज ड्यूटी को बढ़ाकर। और उसके अलावा भी हर तरह से सरकार ने कहीं भी लोगों को रियायतें नहीं दी है।
हम्म हम्म
दो बड़े खेमे खड़े किए हैं, क्लास खड़ी कर दी है, एक बहुत अमीरों की, एक मोदी सरकार को जो सबसे ज्यादा चंदा देते हैं वो चौथे नंबर के विश्व के सबसे बड़े अमीर बन गए हैं। कौन जाने कुछ दिनों में वो सबसे बड़े अमीर ही हो जाए पूरे विश्व के।
हम्म
तो और बाकी जो जनता है, 14 करोड़ से ज्यादा लोग गरीबी की रेखा के नीचे गए हैं। इस डिवाइड के लिए देश कभी माफ नहीं करेगा भारतीय जनता पार्टी को, क्योंकि उसने केवल अपना फायदा देखा है, वोट देखे हैं और सब कुछ वोट के लिए किया है, सिर्फ वोट के लिए, इस देश के विकास के लिए कुछ भी नहीं किया है भारतीय जनता पार्टी ने।
तो फिर आपको क्यों नहीं चुन रही है जनता? आपको क्यों 0/0 पर आउट कर रही है अगर आप इतने अच्छे हैं तो?
देखिए, मैं आपको एक बात बताना चाहती हूँ कायनात जी, बड़े ध्यान से सुनिएगा।
हम्म
जब जब भी जिस जिस देश में तानाशाही हुई है, उसने सबसे पहले विपक्ष और लोगों के बीच में अविश्वास पैदा किया है। उसके बाद प्रतीक बदले हैं, नई शिक्षा नीति बनाई है, कोई एक स्कीम ऐसी चलाई है जिसके कारण वो ऐसा दिखा सके कि भारत चमक रहा है या वो देश चमक रहा है। तो ये तानाशाही की पहचान होती है कि इस तरह से पूरा एक माहौल, एक पूरा नैरेटिव क्रिएट किया जाता है और विपक्ष के ऊपर इस तरह से धोखा, इस तरह से अविश्वास कराया जाता है कि लोग अपना भला बुरा नहीं समझ पाते, वो कहते हैं विपक्ष कहाँ है। तो ये पहली बार भारत में नहीं हो रहा है, ऐसा हो चुका है।
हम्म हम्म
विश्व के कई उदाहरण हमारे सामने हैं, चाहे हम स्टालिन की बात कर लें, चाहे हम किसी और की बात।
यानी आप कह रही हैं कि ऐसा नैरेटिव बनाया जा रहा है और ऐसा अभी हाल फिलहाल की इस परिस्थितियों में दिखाई दे रहा है। बस जी,
इनको किसने रोका है सड़कों पर आंदोलन करने से? इनको किसने रोका है जनता के पास जाने से? ये क्या बात कर रही है तानाशाही का?
बिल्कुल जा रहे हैं हम कायनात जी, ना केवल हम जा रहे हैं,
हम विश्व के सबसे बड़े पार्टी हैं,
चलिए
हमारे यूथ
हमारे पास
एक
कांग्रेस के लोग
हर प्रकार की फौज है।
आखिरी सवाल मैं आपसे ये पूछना चाहूंगी, क्या अब ये जो महंगाई, तेजी से बढ़ती महंगाई थी, उससे राहत मिलेगी? ये जो एक्साइज ड्यूटी सरकार ने कम की है और राज्य सरकारों पर कहा केंद्र सरकार ने कि अब गेंद राज्य सरकारों के पाले में है, क्या बीजेपी शासित राज्य वैट की दरें कम करेंगे? बस जी।
ऑलरेडी उड़ीसा ने कम करके दिखा दिया है, और भी राज्य इसको फॉलो करेंगी, कम करेंगी, और इसका डायरेक्ट फायदा जनता को होगा।
झूठ बोल रहे हैं, क्योंकि मध्य प्रदेश एक ऐसा राज्य है जो अपने आप में श्रीलंका है, जहां का बजट 2,60,000 करोड़ है और जहां का लोन 3,20,000 करोड़ से ज्यादा है।
जो भी कमी बेशी हो, जो भी कमी होगी उसकी लाभार्थी यहाँ की जनता होगी।
तो आप क्या बात कर रहे हैं? मध्य प्रदेश में आज भी 100 रुपए के ऊपर है, 110 रुपए लीटर petrol चल रहा है।
चलिए
तो कुछ भी ना बोले, आपके पास तथ्य नहीं है तो झूठ ना बोले, कम से कम चैनल पर, राष्ट्रीय चैनल पर झूठ ना बोले।
तो आंदोलन कीजिए ना आप, एयर कंडीशन रूम में बैठने के बजाय आंदोलन कीजिए।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों ही मेहमानों का हमारे साथ इस बातचीत में जुड़ने के लिए। तो केंद्र की मोदी सरकार अपने कार्यकाल के 8 साल पूरे करने जा रही है और इस दौरान सरकार ने कुल 5 बार एक्साइज ड्यूटी घटाई तो 13 बार इसमें इजाफा भी किया और इस बढ़ोतरी से केंद्र सरकार को भारी भरकम मुनाफा भी हुआ। अब देखने वाली बात यही होगी कि सरकार की ये राहत जनता से महंगाई को कितना दूर तक ले जाती है। फिलहाल के लिए मेरे साथ बस इतना ही। आप देखते रहें Khabar Fast. नमस्कार।